शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर ट्वेंटी फोर। तो पहले आप लोग डेट डाल देंगे, अच्छे से लेबल कर लेंगे, क्लास लिख लेंगे, सब्जेक्ट अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। आज हम लोग भूमंडल के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन है, यानी सिर्फ एक पृथ्वी ही ऐसा ग्रह है जिसके ऊपर जीवन है, यानी हम जी सकते हैं। इसके अलावा और जो आपके सात ग्रह हैं उनमें से किसी पर भी जीवन नहीं है। मानव यहाँ जीवित रह सकता है क्योंकि जीवन के लिए आवश्यक तत्व भूमि, जल, हवा पृथ्वी पर ही मौजूद है, यानी कि जो जीवन के लिए प्रमुख घटक है वो सिर्फ और सिर्फ पृथ्वी पर ही मौजूद है। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग पानी से घिरा हुआ है और उनतीस प्रतिशत जो भाग है वो ठोस भूमि के रूप में है। पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल या लिथोस्फीयर कहा जाता है। ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, लिथोस्फीयर या भूमंडल कहते हैं। आगे क्या लिखा है, इसमें पृथ्वी की चट्टानें और मिट्टी की एक पतली परत होती है जिसे हम भूपट्टी कहते हैं, यानी ये सारी चीज़ें आपकी शामिल हैं। आगे देखिए क्या लिखा है, शब्दों की उत्पत्ति। अगर हम कहें ये सारे शब्द कहाँ से बने हैं, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर या बायोस्फीयर, ये वर्ड्स कहाँ से आए हैं, तो ये सब ग्रीक भाषा के शब्द हैं। लिथो का मतलब होता है पत्थर और एटमॉस का मतलब होता है वाष्प, यानी कि जो पानी भाप बन के उड़ने लगे, और हाइड्रो का मतलब होता है आपका जल और बायो का मतलब होता है जीवन। तो इसी तरह से इसमें सब में स्फीयर कर दिया ऐड, तो ये बन गया आपके सारे स्फीयर्स। आगे क्या लिखा है, पृथ्वी के चारों ओर मौजूद गैसीय परत वायुमंडल या एटमॉस्फेयर कहलाती है, यानी वो परत जो पृथ्वी के चारों ओर है जिसमें बहुत सारी गैसेज हैं वो आपकी वायुमंडल या फिर आपकी एटमॉस्फेयर कहलाती है। इसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य गैसेज पाई जाती हैं। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है, जैसा कि अभी हमने पढ़ा कि 71 प्रतिशत भाग के ऊपर जल पाया जाता है, इसे जलमंडल या हाइड्रोस्फीयर कहा जाता है। ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, हाइड्रोस्फीयर या जलमंडल कहते हैं। जलमंडल में जल की सभी अवस्थाएं जैसे बर्फ, जल, वाष्प सम्मिलित हैं, यानी जलमंडल के अंदर सब आ जाता है, हाँ, बर्फ भी आ जाता है, पानी भी आ जाता है और जल वाष्प यानी कि जो पानी भाप बन के उड़ता है वो भी इसी के अंतर्गत आ जाता है। अब लिखा है जैवमंडल यानी बायोस्फीयर एक सीमित क्षेत्र है जहां स्थल, जल और हवा एक साथ मिलते हैं। ये सजीवों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक, तो इस तरह से हमने इसे पढ़ लिया। चलिए अब क्वेश्चन आंसर को पढ़ते हैं। अब यहाँ लिखा है अब स्वयं को जांचिए। तो पहला प्रश्न दिया है पृथ्वी के चार प्रमुख परिमंडल कौन कौन से हैं। तो पृथ्वी के चार जो प्रमुख परिमंडल हैं उनके नाम लिखते हैं। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो देखिए इसका आंसर है पृथ्वी के चार प्रमुख परिमंडल हैं, जलमंडल, भूमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। तो आसानी से आप लिख सकते हैं चारों परिमंडलों के नाम। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब यहाँ आपका अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? तो इसका सिंपल सा आप आंसर ऐसे लिख सकते हैं कि पृथ्वी पर पानी की मात्रा बहुत अधिक है, इसलिए इसको नीला ग्रह कहा जाता है। लेकिन जो आपकी वर्कशीट में दिया गया है, तो चलिए इसका आंसर देख लें। देखिए वर्कशीट के अकॉर्डिंग आप यहाँ से आंसर लिखेंगे, पृथ्वी को नीला ग्रह इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी का इकहत्तर परसेंट भाग जो है वो पानी से घिरा हुआ है और उनतीस परसेंट भाग भूमि के साथ है। लिख सकते हैं आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अभी आपका लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, जैव मंडल यानी बायोस्फीयर जो है वो सजीवों के लिए एक महत्वपूर्ण क्यों है? चलिए इसका आंसर देखते हैं कि बायोस्फीयर जानदार लोगों के लिए महत्वपूर्ण क्यों है। तो देखिए आप ऐसा लिख सकते हैं कि बायोस्फीयर एक ऐसी क्षेत्र है, ऐसा जगह है जहाँ पे हमें ज़मीन, पानी और हवा एक साथ मिलता है, इसीलिए ये जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है ताकि इंसान इसमें सांस ले सके, आराम से रह सके। तो आज की वर्कशीट को हम ये खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.